बिग बॉस OTT लाइफीट की बात करें दोस्तों तो आपको बता दे बिग बॉस के लाइफीट पर सुबह सुबह बेबीका चालू हो चुकी है बेबीका की बात की जाए तो बेबीका कहे रही है कि मैं इस इंसान से बात नहीं कर सकती जो जद हदीद को सपोर्ट करता है मेरे उपर false allegation लगाता है मेरे उपर मुझे नीचा दिखाने की कोशिश करता है यहां तक कि वो ये बात भी कह रही थी कि मुझे कप्तानी से इसने हटाने की कोशिश की मैं मेरा life के अंदर एकी chance था केप्टन मनने का वो कप्तानी का chance इसने मुझे से चीन लिया मुझे कप्तान नहीं बनने दिया और इसने reason भी बहुत गटिया दिया वहीं फुकरा इंसान जब वहां से निकल रहे होते हैं तो कहते हैं कि सुबह-सुबह इंसान भगवान का नाम लेता है यह चुप निकाल यहां से और यह बात बहुत ही प्यार से बोलते हैं फुकरा इंसान को भगवान का नाम लेना चाहिए दूसरी और फुकरा इंसान बहरा कर यही बात कहते हैं कि यार सुभह उठते के साथ ही यह लोग मेरे को ही टार्गेट क्यों करने लग जाते हैं मैं मतलब रात को क्या सोते इसी सोच से हैं कि ये लोग की सुबह उठेंगे और सीद्धा अभिशेक को बरबाद कर दो अभिशेक को सुबह सुबह शांती से रहने मट दो सिर्फ और सिफ ये इस तरीके से ही करते हैं दूसरी और बेबिका की बात करें दोस्तों तो बेबिका एक के बाद एक जो है टार्गेट किये जा रहे है अभी शेख को और जध हदीत को लेकर और कह रही है कि अगर मेरी जग़े उसकी बहन होती ही तो क्या वो ऐसा ही करता अपनी बहन को भी ऐसा ही रखता फलाना डिमकान दूसरी और अगर देखा जाए तो बेबी का ही स्टार्टिंग से प्रवोक करती भी नज़र आ रही है एक के बाद एक प्रवोकेशन की जो बाते हैं वो सिर्फ और सिर्फ बेबी का द्वारा ही निकल रही है कमेंट करके अपनी रहे हमें जुरूर बताएं कि आपका क्या कहना है इस बारे में पिक बॉस की और बेपडेट के लिए सब्सक्राइब करें चैनल देखो देखो को